आपका स्वागत है टारगेट सरकारी नौकरी चानल पर मैं होडश्यादली UPTET परिक्षा के लिए आज हम पर्यावरान यानि इन्वार्मेंट में डिस्कुस करेंगे जीव विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्णों को हाली में जो आपका पेपर हुआ था UPTET का जिसको कैंसल कर दिया गया था उसमें आपने देखा जीव विज्ञान के बहुत सारे प्रश्ण पूछे गए थे आपसे तो वैसे ही प्रश्ण हमने यहाँ पर जन्तु विज्ञान और साथ ही वनस्पती विज्ञान के शामिल की हैं यानि जूलोजी और बोटनी दोनों के ही प्रश्ण इस प्रैक्टिस सेट में हमने शामिल की हैं करते हैं वीडियो का आप से रिक्वेस्ट लाइक कर दीजिगा इसके नए पार्ट के लिए आए शिरुवात करते हैं आज का प्रेशन नंबर एक देखेंगे निमलिकित में से कौन सी सत्य मचली का उधारन है आक्शुल में जो फिश है ट्रू फिश इन में से कौन सी है जो मत से वर्ग में शामिल है इसमें अगर हम बात करें इसका अंसर होगा फ्लाइंग फिश जो फ्लाइंग फिश है ये पिसी स्वर्ग में आती है बाकी ये हैं अलग अलग फाइलम में है जैसे सिल्वर फिश जो है आर्थो पोड़ा में है कटल फिश जो है ये मुलासका में है और जैली फिश आपकी नेरेडिया में आती है, तो जो वास्त्विक मशली या सत्य मशली या हम कहें PC स्वर्ग में शामिल है, वो फ्लाइंग फिश है इन में, आप्शन सेकेंड होगा आज का, प्रेश नमर नेक्स देखेंगे, जानवरों का कौन सा ऐसा समू है, जो विशेश रूप से मुक्त रहने वाले समुद्री जानवर होते हैं, मरीन में यानि पानी में, यानि समुद्र में रहने वाले जीव, जिनका जीवन समुद्र में ही वितीत होता है, इसमें जो इकाईनो डर्मेटा है, ये पानी में पाए जाते हैं, समंदर में पाए जाते हैं इन्हीं को ये हम बोलते हैं, marine animals प्रशन अगला देखिए, इन में से कौन सा जानवर जो है, phylum इकाइनो डर्मेटा के तहत समू में नहीं आता है जो इकाइनो डर्मेटा में शामिल नहीं किया जाता है, कौन सा ऐसा जानवर है ocean यानि महासागर में पाए जाने वाले SM अभी डिसकुस किया था, इकाइनो डर्मेटा होते हैं ऐसे जीब जो समुद्र में या ओशिन में महा सागर में रहते हैं वो इकाइनो डर्मेटा समू के अंतरगत आते हैं इन में भी कुछ खास बात है इसमें अगर हम देखें स्टार फिश और सी कुकुंबर सी उर्चिन ये तीनो आते हैं इकाइनो डर्मेटा में लेकिन सी होर्स इसमें नहीं आता है option 4, सही answer होगा यह आता है PCS में नेक्स सेखे, निमलिखित में से कौन से जानवर में लाल रक्त वाही का, यानि आर्वीसीज में नाभिक होता है तो ऐसा कौन से जानवर है जिस जानवर के blood में जो आर्वीसीज होते हैं जो उट है, यानि जो कैमल है कैमल के आर्वीसीज में नुकिलेस पाय जाता है option A, इसका correct answer होगा निमलिकित में से कौन सा एक शीतल रक्त युक्त जनतु है आपको cold-blooded animal इसमें से बताना कौन सा है तो इसका answer हो जाएगा shark option 3, इसका correct answer होगा shark इसमें कौन आते हैं, जो cold-blooded animals होते हैं एक तो piscis work के आते हैं ठीक है, piscis work के अलावा इसमें reptiles आते हैं ठीक, reptiles के अलावा इसमें amphibian आते हैं ठीक है, जो cold-blooded होते हैं प्रश्ट नेक्स देखिए, पशू और पौधो के बीच में जुड़ने वाली जो कड़ी है, इनमें से कौन है तो इसमें देखें, पशू और पौधो के बीच में जो जुड़ने वाली कड़ी है, वो है yuglena yuglena में chlorophyll पाया जाता है जो एक plant का feature है लेकिन animals में जो cell wall नहीं पाया जाती है जो की एक पशू का या animal का एक feature है तो yuglena इसका सही answer होगा निमनलिखित में से, इन में से कौन सा है जो green proto joa के रूप में भी जाना जाता है green proto joa proto joa को आप जानते हैं ये singular, इसमें जो आप कहेंगे single cell होते हैं इसके अंतर ये एक कोशिके होते हैं ये इसमें पाया जाता है आपका chlorophyll तो ये green होता है इसको बोला जाता है green proto joa युगलीना को ही answer चार होगा अगला देखेंगे चपल के आकार के जानवर इन में से कौन सा होता है अगर आपने परामीशियम देखा हो इसकांसर ठीक होगा अगला देखेंगे मानव जाती इन में से किस परकार के स्तंधारी होते है योमन जो है यह परामीशियम योbel में में लेकिन किस तरा के मैमन के में earbuds होते हैं इसमें इसे मेमस आते हैं जो अपने बच्चों को जन्म देते हैं तो पूरी दरसे वो विक्सित होते हैं वो बच्चे तो इसमें यूथीरिया में आते हैं human ठीक है यूथीरिया में आते हैं human जो है mammal की इस category में अब इसमें ये तीनों ही टाइप किसके mammals के जो प्रोटो थीरिया है इसमें ऐसे mammals आते हैं जो eggs देते हैं ऐसे mammals जो अंडे देते ह लार्ज इकार्णी वोरस बताना इन में से कौन है किसी फूट चेन के अगर हम बात करें तो फूट चेन में जो अंतिम रूप से देखते हैं हम तो यह जो है टर्शेरी कंजूमर होते हैं वो ठीक है यह बड़े मांसाहरी होते हैं तृत्य उपहुकता जो होते हैं जैसे चील ह हो जाती है लायन हो जाता है इस तरह से चलिए नेक्स देखेंगे वातिलस्ती कशेरी के जानवरों में किसकी महत्पूर्ण विशेषता है नुमेटिक बोन इस इंपॉर्टन करेक्टरिस्टिक और विच आपको बताना है तो यह बोन्स जो नुमेटिक बोन्स होती है वो हो बोन्स कि बीच में क्या है यह भरी होती है ठीक है इस तीसरा हो जाएगा निमलेखित मेंसे कौन सा एक यूनि-स एलूलर नहीं है आपको पताना है एक कूशी के एनमिसे कौन सा नहीं है यूगली न अमीबा परामीशियम यह सब क्या है यह यूनि-सेलिलिलर है हाइड्रा unicellular नहीं है option 4-3 थी cancer होगा प्रशनल अगला देखे RH factor is named after a species RH factor का नाम किन प्रजातियों के नाम पर रखा गया है हमारे शरीर में जो blood पाया जाता है blood में क्या होता है RH factor नाम का प्रोटीन होता है तो यह किसके नाम पर रखा गया है इसका नाम लैंड इस्टीनर के दुआरा जो है RH factor की खोच की गयी थी और यह Rhesus monkey आरच से है Rhesus monkey यह बंदर की प्रजातियों के नाम पर इसको रखा हुआ है अब आप unacademy के learning application पर भी मेरी classes से त्यारी कर सकते हो यहाँ पर मेरी special classes free classes भी available है और यहाँ पर plus classes भी in academy के available है अगर आप अपर PCS की तयारी कर रहे है खंड सिक शादी कारी यह other exams की तो description में link है मेरे profile का आप वहाँ पहुँच सकते हैं सीधे इसके लावा अपके लिए लेकर आया है अपर PCS के लिए आपकी अगर preparation कर रहे हैं और यहाँ पर स्कॉलर्शिप टेस्ट आइए और यह free scholarship टेस्ट है आपके लिए free test series है जो की संडे को सुबा दस बजे होती है इसमे rank 1 लाते हैं आपको 100% scholarship मिलती यह एक साल के लिए आपको free में सारे batches अवेलेबल होते हैं UPPSC, UPCCC with optional subjects इसके लाब यूपी कॉंस्टेबल बैच और यूपी लेकपाल बैच अनकैडमी लेरिंग अप्लिकेशन पर चल रहा है इसकी free test series भी चल रही है आप जॉइन कर सकते हैं और यूपी कॉंस्टेबल बैच में मेरी जीके के classes चल रही है अभी जिसमें history, geography, ये classes में ले रहा हूँ इनकी और उन्नत resolution बैच ये बैच आपका 4 जनवरी को शुरू हुआ है ये 7 जनवरी को शुरू हुआ है तो उस GS की test series के साथ अगर आप आते हैं test series में रहांग वन लेकर के तब आपको plus के एक साल के course ये सारे, upper pieces, lower, RO, UPSI, PET, लेक पाल, VEO, ये सारे course अनलोग हो जाते हैं अगर directly आप plus में जाना चाहते हैं तो plus के लिए आप subscription भी avail कर सकते हैं इनके subscription की जो plan है वो कुछ इस तरह से हैं आप अगर एक मंद का subscription लेते हैं तो 17 रुपे और 24 मंद का लेते हैं तो ये 13,600 और इस पर आप अगर iAli 10 रेफल कोड मेरा रेफल कोड अगर अगर अब इस्तमाल करते हैं तो आपको 10% का discount मिलेगा के जीबी subscription पर iAli 10 ये रेफल कोड है मेरा और PCS की तयारी के लिए आपको ज्यादा जानकर इस नमबर पर मिल जाएगी अनकेडमी के किसी कोर्स के लिए 971-788-7881 पर इस रेफल कोड को यूज़ करेंगे तो आपको 10% का डिशनल डिसकाउंट मिल जागा किसी भी subscription पर सवाल अगला देखिए बड़ा important है Capra Hircus इनमें से किसका वैग्यानिक नाम है Capra Hircus बकरी का वैग्यानिक नाम होता है Capra Hircus ठीक है बकरी का यनि गूट का नाम है Capra Hircus अंसर इसका 4 सही होगा next एक खमीर और मश्रूम जीवों के किस वर्ग के उधारन होते हैं ये इस्ट और मश्रूम बताना है किस वर्ग मेन को शामिल के जाता है तो ये फंगी कवक यानि फंगी में ये शामिल के जाते हैं खमीर और मश्रूम दोनों को ही अब important प्रेशन है पिछला वाला भी और ये भी बड़ा important प्रेशन है इस आप दी फॉलववग इंगी लार्जेस्ट अनिमल फाइलम सबसे बड़ा पशूशांगिन में से कौन सा है यह इनि सबसे ज़्यादा अनिमल्स जो है कौन से फाइलम में आते हैं कौन सा संग है जिसमें सबसे जानवर आते हैं जो आर्थोपोड़ा है इसमें लगभग 80% तक जो अनिमल्स हैं वो कबर हो जाते हैं और्थोपोड़ा में ठीक है option second तिल चट्टा किस जाती से सम्मन दीता है कोकरोच इस बिलॉंग्स टू विच फाइलम तो जितने भी कीट पतंगे हैं वो सब और्थोपोड़ा में तो इस पच्छू के फेफ़डों का आयतन स्वास के सभी चड़नों के दुरान अपेक्षा करत स्थिर होता है यानि जो इनका अगर हम कहें लंक्स जो है आम तोर पर बहुत ज़्यादा बड़े होते हैं इसका साही आंसर होगा बर्ड्स जो पक्षी होते हैं इनके लंक्स जो ह और इसमें जो है एर भर जाती है इनके लंक्स में तो इनकी जो डेंसिटी है वो एर से या तो लगभग बरावर हो रहती है कम हो जो इसको इनको उड़ने में हेल्प करते हैं प्रशन अगला देखिए यूरी कोटैलिक जानवरों के द्वारा नाइट्रोजन अप्सिस्ट क तितलिया पशु किस पसुजाती से संबन देता है किस फाइला में आती है तो तितलिया आपकी और्थो पोड़ा में आती है ठीक है प्रशन अगल देखिए नैरिस फेरी टेमा जो कहचवा होता है और हिरुदीन आरिया जोंक जिसे कहते हैं कहचवा और जो जोंक है वो किस जाती के एक्जामपल होते हैं तो यह होते हैं किसके एनिल एडा के ऑप्शन थार्ड इसका सही अंसर होगा सवाल अगला देखिए दूसरा सबसे बड़ा पशुशंग कौन सा है इन में से सेकिंड लार्जेस्ट अनिवल फाइलम और तो इसका अंसर होगा अप्शन एक प् इसका अंसर होगा स्पाडर मंकी का है शुक किस संग के हिस्सा होते है क्राप्स कौन से फाइलम को विलोंग करते हैं तो ये भी अर्थर पोड़ा में ही होते हैं कुछ इनने लिए हैं आपको मैने पहले बताया था जन्तों विग्ञान के कुछ हम शामिल करेंगे आपको वन में से कौन सा एक बहु कोशी किया मल्टी सेलिलर और्गेनिजम है तो इसका अंसर होगा इसका अंसर होगा ऑप्शन ए जलकुंभी इसको बोलते हैं अगेरियस ठीक है अगेरिकस ने मले कितमे से कौन से पादप हॉर्मोंस है प्लांट सेल्स की बात करें ऑगजिन तो इसमें जो है चारिनीन और गिरलीन ये तीनो ही पादप हॉर्मोंस हैं प्लांट हॉर्मोंस होते हैं और चार सगी आंसर होगा इसका चले इसमें देखिए हमने कई सारे साइटिफिक नेम पर क्वेश्चन की है आज करेले का वैग्यान इक नाम आपको बताना है तो इसम में सोले नम स्मय मलों अजया है इपक्षान करें जो मृपुज्ऑ कर ल है। नाम में कौन से इससा की पार्थैनो की जो पार्थैनो कारपी है इसका एक्जामपPlus का और प्स्राइब की गांते हो दर्धा Mm, तो इसमें जो गुआवा है इसके साथ ऐसा नहीं होता है तो इसका एक्जामपल नहीं होता है निमलेकित में से कौन से द्वीवीज पत्री जो पोधे होते हैं उनका एक्जामपल है तो इसका अंसर होगा बर्गत का पेड यानी बैनियन ट्री ऑप्शिन चार्थी का अंसर है सवाल लग लगा देखे, इस शैवाल का प्रियोग आयोडीज टिंश दवा बनाने के लिए यूज कर जाती है इसका अंसरूंगा लैमिनेरिया, जितने भी अंटिसेप्रिक्स ट्यार के जाते हैं वो लैमिनेरिया से त्यार कर जाते हैं इन में से कौन से एक बीज पत्री पौधे नहीं है इसका अंसर होगा मस्टर्ड ठीक है सवाल हम रगला देखिए मौजिस इन में से किस वनस्पती जगत के समुदाय वर्क से संबंदित है मौजिस आप जानते हैं जो काई होती है आपने देखा होगा जहां पर पानी भरा रहता है या बारिश के दिनों में भी ग्रीन कलीकर क्राणर की जो काई दिखती मौजिस उसको बोलते है तो इसका अंसर उगा इसका अंसर हो जाएगा ब्रायूफाइटा चलिए अगला प्रश्ण जो है बहुत इंपॉर्टन है इमलिकित में से कौन से पोधे की समुदाय जो है वो उभैचर वर्ग के रूप में जाने जाते हैं तो यह ऐसे जीव होते हैं जो जमीन पर पानी पर दोनों जगर रहते हैं तो यह क्या है जो अबहचर वर्ग के पोधे होते हैं नेक्स देखे, हाइड्रोपोनिक्स इन मेंसे किस समपन देत है, अगर हम जानते हैं, पोधों की ग्रोध के लिए, पोधों के जीवन के लिए मिट्टी ज़रूरी होती है, तो एक ऐसी भी टेक्निक है जिसको हम जो है जो पॉदे होते हैं बीना मिट्टी के ही उगाते हैं ठीक है इसको ही बूलते हैं इसको ही बोलते हैं हाईड्र अभिया ओप्षिं सब्यार ओप प्र Node पर छेयर यह एंथूलोजी ऑप्शिन सेकेंड चलिए इसमू के जो पोदे हैं वो मुख्य रूप से जली होते हैं अक्वेटिक प्लांट्स बताने कौन से होते हैं तो यह थैलाफाइटा होते हैं यह थैलोफाइटा चूब भी आप कहना चाहें ऑप्शिन ने प्रस्ट रंगला देखी निमलिकित में से कि इस पोदे में प्रजिनन अंग छुपा हुआ होता है तो यह थैलोफाइटा और टरीडोफाइटा इन सभी में जो है बीज नहीं पाए जाते हैं तो यह सभी आंसर होते हैं प्रस्ट रंगला देखी लिवर वाट किस परकार के पोदे होते हैं तो यह पोदा वैसे जमीन पर होता है लेकिन इसको रिप्रोड्यूस करने के लिए पानी के अंदर भी जाना होता है तो यह ब्रायोफाइटा हो जाएगा ठीक है अप्शिन थर्ड इसका सभी अंसर सवाल नेक्स देखे शेवाल का अध्यन जो किया जाता है इसको क्या बोला जाता है सेवाल के अध्यन को मुलते है फाइकोलाजी ठीक है फाइकोलाजी स्टडी ओफ एलगी इनमिर से कौन सा थेला फाइटा होता है ठीक है तो यह होते हैं सब्सक्राइब कर चुंदन जूकि EVS पर ही होंगे EVS में biology पर आधारित होंगे जिसके आप लोग डिमांड कर रहे थे कि इनकी प्रेशन आप से ज़्यादा पूछे गए हैं चले इस वीडियो में इतना ही रखते हैं वीडियो पसंद आया तो like और share ज़रूर कर दीजगा नेक्स पार्ट के लिए इसके तैंकी सो मच